जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है सबके। उम्मीद करता हूँ सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। ठीक है, तो चलो आज हम लोग पढ़ते हैं COMPUTER का क्या टॉपिक आज हम लोग फिर से पढ़ेंगे, HTML और HTTP से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। ठीक है ना, तो वैसे तो अभी हमारे काफ़ी पुराने टॉपिक्स कवर भी हो चुके हैं। ठीक है, अब हम लोग नए टॉपिक पे चलते हैं। ठीक है, और अभी हम लोग की हाल में लाइव क्लास हुई थी और फिर से हम लोग जल्दी ही प्लान करेंगे लाइव क्लास के लिए। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है यार कि आप लोग लाइव जो होता है, लाइव वीडियो जो भी चलती है उसको प्लीज़ शेयर करा करो यार, जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना उसको शेयर करो और उससे हम लोगों को अच्छा लगता है यार कि चलो पसंद आ रहा है आप लोगों को। ठीक है ना, और फुल फॉर्म से यार मैं पहले भी बोलता था कि याद करके रखना, COMPUTER के पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलो आज की वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे HTML और HTTP से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। ये मिक्स है, ठीक है, कोई टॉपिक डिवाइड नहीं है, जो भी क्वेश्चन होंगे वो मिक्स होंगे। ठीक है ना, चलिए पहला क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है कि what should be the first tag in HTML document, यानी कि HTML दस्तावेज में पहला टैग क्या होना चाहिए। जैसे HTML का जो डॉक्यूमेंट होता है उसका सबसे पहला टैग क्या होगा, टाइटल, हेड, HTML या फिर नन ऑफ द मेंशन। तो इसका जो HTML का पहला टैग क्या हो जाएगा, HTML, यानी कि जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी। ठीक है ना, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्या कह रहा है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि the HTTP request line contains a method to contains a dash method to request a document from the server. HTTP request line में सर्वर से डॉक्यूमेंट का अनुरोध करने के लिए डैश विधि होती है। चलिए क्या होता है भैया, जो जो मेथड होता है जिससे कि हम डॉक्यूमेंट सर्वर से लेते हैं, ठीक है ना, रिक्वेस्ट करते हैं डॉक्यूमेंट के लिए सर्वर से, ठीक है, तो वो क्या है, क्या तरीका है उसका, क्या विधि है, क्या मेथड है, क्या ऑप्शन क्या क्या है हमारे पास, पोस्ट है, हेड है, गेट है या फिर नन ऑफ द मेंशन. ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर वो हो जाएगा वो क्या होगा, कौन सा होता है अभी, कौन सा मेथड होता है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा गेट। ठीक है ना, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, गेट। ठीक है, सी। ठीक है, चलिए अब फिर से पढ़ते हैं इसको, अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जल्दी से। क्या बोल रहा है next question, which of the following is present in both an HTTP request line and a status bar line. HTTP request line और स्टेटस बार लाइन दोनों में निम्न में से कौन सा मौजूद है। HTTP request line और स्टेटस बार लाइनों लाइन दोनों में निम्न में से कौन सा मौजूद है। ठीक है ना, चलिए कौन सा मौजूद है, यूआरएल है, HTTP version number है, स्टेटस कोड है या फिर नन ऑफ द मेंशन. तो HTTP में मतलब कौन सी HTTP की रिक्वेस्ट लाइन और स्टेटस बार लाइन कौन सी है जो प्रेजेंट है, तो क्या क्या है ऑप्शन हमारे पास, यूआरएल। यूआरएल का फुल फॉर्म सभी को पता है ना, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ठीक है, HTTP version number, status code या फिर नन ऑफ द मेंशन. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। ठीक है ना, बी करेक्ट आंसर है, HTTP version number. ठीक, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, in HTTP a dash server is a computer that keeps copies of resources to recent updates. HTTP में एक डैश सर्वर एक कम-, है, एक COMPUTER है जो हाल के अनुरोधों के लिए संशोधन की प्रतिक्रिया रखता है, ठीक है। तो कौन सा है जो HTTP, मतलब एक HTTP में ऐसा कौन सा सर्वर है जो कि COMPUTER की कॉपीज की जो मतलब जो रिसोर्स है COMPUTER के रिसेंट अपडेट के जो रिसोर्सेज होते हैं उनकी कॉपीज रखता है HTTP में, ठीक है। ऐसा कौन सा सर्वर है, तो कौन सा है, प्रॉक्सी है, रेगुलर है, या दोनों बोथ ए एंड बी, या फिर नन ऑफ द मेंशन, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वो क्या होता है जो रखता है, वो होता है ए, यानी कि प्रॉक्सी, ठीक है ना। प्रॉक्सी वगैरह अधिकतर हम लोग वाईफाई के यूज में भी देखते हैं, ठीक है। वाईफाई के यूज में जब हम लोग उस पे किसी भी नेटवर्क के अंदर क्लिक करते हैं तो वो प्रॉक्सी दिखा रहा होता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है next question, an HTTP request message always contains. एक HTTP अनुरोध संदेश में हमेशा होता है, यानी कि HTTP का जो रिक्वेस्ट मैसेज होता है उसमें क्या हमेशा पाया जाता है, ऑलवेज कंटेन्स, ठीक है ना, होता है पूछा है, ठीक है। तो क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास, a request, a request line and a header, a header and a body, a status line, a header and a body, या फिर D none of the mention, ठीक है ना। तो क्या होता है भैया HTTP के हमेशा एक रिक्वेस्ट मैसेज में क्या होता है हमेशा जो पाया जाता है वो होता है a request line and a header, ठीक है ना, a request line and a header. यार एक बात और, वो हाँ ये जो जितने क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे आए हुए हैं, रिपीटेड है, मैं फिर से बता रहा हूँ। ये यहाँ चैनल पे जितने क्वेश्चन मिलेंगे सारे के सारे रिपीटेड ही करवाए जाते हैं, ठीक है। हम लोग बाहर से क्वेश्चन नहीं लेते हैं कि, अ, जो आपको कुछ भी उठा के करवा देंगे, तो प्लीज आप लोग कॉपी लेके बैठा करिए, तो उसमें आप ही लोग का फायदा रहेगा, ठीक है। नोट्स बनाते रहिए लगातार, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। In a dash connection the server leaves the connection open for more request after sending a response. एक डैश कनेक्शन में सर्वर प्रतिक्रिया भेजने के बाद अधिक अनुरोधों के लिए कनेक्शन को खुला छोड़ देता है, ठीक है ना। यानी कि फिर से एक बार इसको पढ़ा जाए, इन अ डैश कनेक्शन क्या है, in a dash connection the server leaves the connection open for more request after sending a response. मतलब कि कौन से कनेक्शन में सर्वर जो है कनेक्शन को खुला ही छोड़ देता है जब उसे, अ, आफ्टर सेंडिंग अ रिस्पॉन्स, एक रिस्पॉन्स यानी कि एक अनुरोध के बाद उसको कौन सा ऐसा कनेक्शन है जो कि खुला छोड़ देता है, ठीक है। कौन सा है, नॉन परसिस्टेंट है, परसिस्टेंट है, या फिर दोनों बोथ ए एंड बी, या फिर नन ऑफ द मेंशन, ठीक है। तो सिक्स का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ठीक है ना। कौन सा, परसिस्टेंट, ठीक है, कौन सा हो जाएगा, परसिस्टेंट, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चला जाए। देखिए ऑप्शन सेम है लेकिन मेरे ख्याल से आंसर तो बिल्कुल अलग ही होगा, ठीक है, तभी हमने डाला हुआ है, है ना। <laughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंथ क्वेश्चन पे आ गए हम लोग। क्या है, in a dash connection one TCP connection is made for each request या रिस्पॉन्स।
एक डैश कनेक्शन में, डैश कनेक्शन ऐसा कौन सा कनेक्शन है, ठीक है, प्रत्येक अनुरोध या प्रतिक्रिया के लिए एक टीसीपी कनेक्शन बनाया जाता है। जैसे कि ऐसा कौन सा कनेक्शन है जिसमें एक अनुरोध यानी कि एक रिक्वेस्ट या रिस्पॉन्स यानी कि एक प्रतिक्रिया के लिए एक टीसीपी कनेक्शन बनाया जाता है, तो कौन सा है? नॉन परसिस्टेंट है, परसिस्टेंट है, या फिर दो, दोनों है, या फिर D none of the mention, यानी कि दो, दोनों में से कोई नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है कौन सा है ऐसा कनेक्शन, वो है ए, ठीक है ना, यानी कि नॉन परसिस्टेंट, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। HTTP uses the services of dash on well known port 80, यानी कि HTTP प्रसिद्ध पोर्ट 80 पर डैश की सेवाओं का उपयोग करता है। अच्छा ठीक है, कौन सी सेवाओं का उपयोग करता है? HTTP, ठीक है, किसकी सर्विस का यूज करता है HTTP पोर्ट 80 पे? टीसीपी की, यूडीपी की, सीपी की, या फिर नन ऑफ द मेंशन्ड की, ठीक है। तो ये किसकी सर्विसेज यूज करता है पोर्ट 80 पे? टीसीपी की, ठीक है ना। जल्दी से आप सभी लोग ये तीन, ये टीसीपी, यूडीपी और आईपी, इन तीनों के फुल फॉर्म्स लिख करके कमेंट में डालिए, ठीक है ना, इन तीनों के फुल फॉर्म्स लिख करके कमेंट में डालिए, ठीक है, टीसीपी, आईपी, यूडीपी तीनों का, ठीक है ना, जल्दी से डालिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In HTTP the first line in a request message is called a dash line and the first line in the response message is called the dash line. HTTP में अनुरोध संदेश की पहली पंक्ति को डैश लाइन कहा जाता है, प्रतिक्रिया संदेश में पहली पंक्ति को डैश पंक्ति कहा जाता है। मतलब जब HTTP में जब पहला रिक्वेस्ट मैसेज भेजते हैं उसकी फर्स्ट लाइन को क्या कहते हैं, और उसके बाद जब दूसरा जब जो रिस्पॉन्स आता है उसका, उसका जो पहला मैसेज होता है उसकी जो लाइन होती है उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? पहला ऑप्शन क्या है हमारे पास? ए रिस्पॉन्स रिक्वेस्ट, या फिर बी रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स, या फिर सी रिस्पॉन्स स्टेटस, या फिर डी नन ऑफ द मेंशन। चलिए इसका बताइए जल्दी से क्या करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। चलिए आप ऐसे तो आपको बता दूं कि यहाँ पे जो करेक्ट बोला जाता है, जो भी करेक्ट बोला जाता है, ठीक है, तो वो क्या बताएगा जल्दी से आप लोग कोई तो गेस कर लीजिएगा, जल्दी से कोई भी गेस करिए। वैसे तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? कोई भी गेस नहीं कर पा रहा है, कमेंट पे बताइएगा जल्दी से आप लोग, ठीक है। मैं इसीलिए वेट कर रहा हूं ताकि आप लोग के मन में आ जाए, कुछ आ जाए आंसर, है ना, ठीक है। चलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी, यानी कि नन ऑफ द मेंशन, ठीक है ना, यानी कि D none of the mention, यानी कि इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Active documents are sometimes referred to as dash dynamic documents, यानी कि सक्रिय दस्तावेजों को कभी-कभी डैश गतिशील दस्तावेज के रूप में संदर्भित किया जाता है, यानी कि एक्टिव डॉक्यूमेंट्स को कभी-कभी डैश डायनामिक डॉक्यूमेंट्स बोलते हैं, ठीक है, मतलब कुछ आगे लगा करके डायनामिक डॉक्यूमेंट्स भी उनको बोला जाता है। तो क्या, क्या होता है जो फिल किया जाएगा यहाँ पर, क्या होगा जो फिल किया जाएगा? A server side, B client side, C both A and B, या फिर डी नन ऑफ द मेंशन, ठीक है। तो टेंथ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्लाइंट साइड, ठीक है ना, क्या हो जाएगा? क्लाइंट साइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या है, dynamic documents are sometimes referred to as dash dynamic documents. गतिशील दस्तावेजों को कभी-कभी डैश गतिशील दस्तावेज के रूप में संदर्भित किया जाता है, ठीक है। अच्छा, अब, अब देखिए वहां पे एक्टिव डॉक्यूमेंट्स को पूछ रहा था, अब यहाँ पे डायनामिक डॉक्यूमेंट्स को पूछ रहा है। क्वेश्चन का मतलब सिर्फ एक्टिव और डायनामिक चेंज है, बाकी देखिए वही है कि कभी-कभी डायनामिक डॉक्यूमेंट्स को क्या बोला जाता है। ऊपर पूछा था एक्टिव डॉक्यूमेंट्स को क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं क्लाइंट साइड। अब ये बताइए कि जो डायनामिक डॉक्यूमेंट होते हैं उनको क्या बोला जाता है, जो डायनामिक डॉक्यूमेंट होते हैं उनको क्या बोला जाता है, सर्वर साइड बोला जाता है, क्लाइंट साइड बोला जाता है, बोथ ए एंड बी या फिर डी नन ऑफ द मेंशन्ड। तो क्या होगा, क्या बोलते हैं डायनामिक डॉक्यूमेंट्स को, चलिए आपको बताता हूं। इसको बोलते हैं ए यानी कि सर्वर साइड, ठीक है ना, इसको बोलते हैं सर्वर साइड, ठीक है, समझ गए। चला जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, for many applications we need a program और a script to be run at the client side, these are called dash document. यानी कि कई अनुप्रयोगों के लिए हमें क्लाइंट साइड पर चलाने के लिए एक प्रोग्राम या स्क्रिप्ट की आवश्यकता होती है, इन्हें डैश डॉक्यूमेंट्स भी कहते हैं, ठीक है ना। मतलब कि जैसे जो क्लाइंट साइड होती है वहां पर जो डॉक्यूमेंट्स चलते हैं, जो डॉक्यूमेंट रन होते हैं, ठीक है, तो उन्हें क्या, कैसे डॉक्यूमेंट्स बोलता जाता है, ठीक है, कैसे डॉक्यूमेंट्स बोलते हैं, active document, static document, C dynamic document, F D none of the mention. तो ऑब्वियस सी बात है भाई, इसको क्या बोला जाएगा, ए यानी कि एक्टिव डॉक्यूमेंट्स, ठीक है ना, क्या बोला जाएगा, एक्टिव डॉक्यूमेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि dash is a technology that creates and handles dynamic documents, ठीक है। एक डैश एक ऐसी तकनीक है जो गतिशील दस्तावेज बनाती है और संभालती है। तो चलिए बताइए कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि ऐसे डॉक्यूमेंट्स को बनाती भी है और संभालती भी है, डायनामिक डॉक्यूमेंट्स को ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी है जो क्रिएट भी करती है और हैंडल भी करती है, सीजीआई, जीआईसी, जीसीआई या फिर डी नन ऑफ द अबव, ठीक है। तो देखिए जीआईसी से कुछ नहीं होता है, जीसीआई से भी कुछ नहीं होता अपने काम का, तो जो करेक्ट है वो क्या है, ए यानी कि सीजीआई, ठीक है ना, करेक्ट क्या हो जाएगा, ए आंसर इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चला जाए। फोर्टीन क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, fourteen question, a dash document is created by a web browser whenever a browser requests the document. जब भी कोई ब्राउजर दस्तावेज का अनुरोध करता है तो एक वेब ब्राउजर द्वारा एक डैश दस्तावेज बनाया जाता है। यानी कि जब भी जैसे a dash document is created by a web whenever a browser request the document, ठीक है। कभी भी कौन सा डॉक्यूमेंट बनता है जबकि एक वेब ब्राउजर रिक्वेस्ट करता है किसी के किसी भी ब्राउजर के लिए डॉक्यूमेंट के लिए, ठीक है। तो ऐसा कौन सा डॉक्यूमेंट बनता है, तो कौन सा डॉक्यूमेंट बनता है, डायनामिक डॉक्यूमेंट बनता है, स्टैटिक डॉक्यूमेंट बनता है, एक्टिव डॉक्यूमेंट बनता है या फिर नन ऑफ द अबव, ठीक है। कौन सा डॉक्यूमेंट बनता है जल्दी से बताइए। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, यानी कि डायनामिक डॉक्यूमेंट बनता है, ठीक है ना। कौन सा डॉक्यूमेंट बनता है, डायनामिक डॉक्यूमेंट, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
The documents in the W W W can be grouped into dash broad categories, यानी कि डब्ल्यू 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 में दस्तावेजों को डैश व्यापक श्रेणियों में बांटा जा सकता है। जैसे कि जब जो डब्ल्यू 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 तो सभी लोग जानते होंगे ना, वर्ल्ड वाइड और वेब, ठीक है ना, वर्ल्ड वाइड वेब। और इसके जो इन्वेंटर थे, इसके जो इन्वेंटर थे वो कौन थे? टिम बर्नर्स ली, ठीक है ना। इसका जो इसके डब्ल्यू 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 के इन्वेंटर कौन थे? टिम बर्नर्स ली। और ये कहाँ बना था? ये मैंने अब एक वीडियो में बताया भी हुआ है, ये कहाँ बना था? यूएसए में बना था, ठीक है ना। चलिए अब इसके आगे चलते हैं। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई क्या बोल रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई को कितने कैटेगरी में बांटा जा सकता है, ठीक है, फोर, थ्री, टू या फिर नन ऑफ द अबव, ठीक है। तो कितनी कैटेगरी में बांटा जा सकता है? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन, यानी कि बी, ठीक है ना, तीन कैटेगरी में बांटा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? A dash document, a dash document is a fixed content that is created and stored in a server. The client can get a copy of the document only. अच्छा, एक डैश दस्तावेज एक निश्चित सामग्री है जो एक सर्वर में बनाई और संग्रहित की जाती है, ग्राहक केवल दस्तावेज की एक प्रति प्राप्त करता है। देखिए जैसे कि इसमें ये बोल रहा है कि जो सर्वर है, मतलब जो जैसे हम लोग कुछ भी सर्च करते हैं तो हमारे पास जो डॉक्यूमेंट ओपन होकर के आता है वो सिर्फ उस डॉक्यूमेंट की कॉपी होती है। एक्चुअल में वो उस जो हम लोग देखते हैं मतलब वो उस डॉक्यूमेंट की कॉपी होती है, और बाकी जो उसका रियल जो उसकी वो है, जो रियल डॉक्यूमेंट है वो सर्वर में सेव होती है, ठीक है ना। तो जो सर्वर में जो जो हम लोग देखते हैं, ठीक है ना, मतलब जो हम लोग देखते हैं वो तो होगी डॉक्यूमेंट, मतलब उसकी कॉपी, ठीक है। अब हमें ये बताना है कि जो कॉपी सर्वर में सेव है उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, ठीक है। तो कैसा डॉक्यूमेंट होता है वो? डायनामिक डॉक्यूमेंट होता है कि स्टैटिक डॉक्यूमेंट की एक्टिव डॉक्यूमेंट या none of the mention above, ठीक है। तो ये जो होगा इसका जो करेक्ट आंसर होगा इसका हो जाएगा बी, यानी कि उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्टैटिक डॉक्यूमेंट, ठीक है, जो सर्वर में सेव होती है, ठीक। अभी हम लोगों ने ऊपर पढ़ा था ना कि जो क्लाइंट को मिलती है उसको बोलते हैं एक्टिव डॉक्यूमेंट, ठीक है, याद रखिएगा ये सारी चीजों को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है seventeenth question, a web page displays a picture, what tag was used to display that picture. अब वेब पेज एक एक वेब पेज एक तस्वीर प्रदर्शित करता है, उस चित्र को प्रदर्शित करने के लिए किस टैग का उपयोग किया गया था? अच्छा, अब ये बताइए, जैसे जो वेब पेज होती है उसमें जो पिक्चर्स प्रेजेंट होती हैं, पिक्चर्स जो हम लोग को डिस्प्ले होती हैं, उसमें जो उसका कौन पिक्चर का मतलब कौन सा टैग लगा होता है, पिक्चर में कौन सा टैग लगा होता है जिससे वो पिक्चर प्रेजेंट हो रही होती हैं, ठीक है, कौन सा एसआरसी का, पिक्चर का, इमेज का या फिर आईएमजी का, ठीक है, किसका होता है? तो इसको तो ज्यादातर लोग जानते होंगे, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, ठीक है ना, इमेज का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये क्या बोल रहा है? Tag makes the enclosed text bold, what is other tags to tag to make text bold? <clears throat> Tag संलग्न टेक्स्ट संलग्न टेक्स्ट को बोल्ड बनाता है। टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए एक अन्य टैग क्या है? मतलब जो टैग, टैग जो है, टैग और टेक्स्ट में बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है। <laughs> टैग जो है वो एक ऐसा कौन सा टैग है जो, मतलब एक तो टैग है जो कि एनक्लोज टेक्स्ट को बोल्ड करता है, तो इसके अलावा और कौन सा टैग है जो कि टेक्स्ट को बोल्ड करता है? कौन कौन सा ऑप्शन क्या है? डार्क, स्ट्रॉन्ग, ब्लैक या फिर ईएमपी, ठीक है ना, या फिर ईएमपी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, स्ट्रॉन्ग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाइनटीन क्वेश्चन क्या है? Tags and text that are not only directly displayed on the web page are written in dash section. Tag और टेक्स्ट जो सीधे पेज पर प्रदर्शित नहीं होते डैश सेक्शन में लिखे जाते हैं। मतलब ऐसे टैग्स और ऐसे टेक्स्ट जो कि डायरेक्टली मतलब पेज पर नहीं होते हैं, डायरेक्टली पेज पर नहीं लिखे होते। जैसे कभी-कभी होता है ना कि जब हम लोग कुछ भी सर्च कर रहे होते हैं, जैसे गूगल पर हो गया या यूट्यूब पर हो गया, तो कई बार ऐसी चीजें आती हैं जो जिसमें कि लिखा होता है सेंसिटिव कंटेंट, ठीक है ना। तो वो अब वही उसी तरह के डॉक्यूमेंट और भी बहुत ढेर सारे होते हैं। तो वो अब यहाँ पे पूछ रहा है कि कौ-, अ, ऐसा कौन सा ट-, जो ये सब टैग जो सेंसिटिव होते हैं वो किस सेक्शन में लिखे जाते हैं, मतलब सर्वर्स पर किस सेक्शन पर लिखे जाते हैं, टाइटल पर, हेड पर, HTML पर या फिर बॉडी पर, ठीक है। तो ये कहाँ पर लिखे जाते हैं? ये लिखे जाते हैं हेड पर, ठीक है ना। ये कहाँ पर लिखे जाते हैं? हेड पर लिखे जाते हैं, ठीक है। चलिए अब हमारा लास्ट क्वेश्चन आज का क्या बोल रहा है कि which HTML tag produces the biggest heading, कौन सा HTML टैग सबसे बड़ा शीर्ष बनाता है। चलिए ये पूछ रहा है हमसे कि जो HTML में होता है, HTML में जो टैग्स लगे होते हैं ढेर सारे, तो उस टैग में कौन से सबसे बड़ा टैग है, कौन सा सबसे बड़ी हेडिंग बनाता है, ऐसा कौन सा टैग है, ठीक है। कौन कौन से टैग्स हमारे पास, ए है एच वन, बी है एच फोर, सी है एच सेवन या फिर डी है एच नाइन, ठीक है। तो ये कौन सा, अ, कौन सा टैग है, वो है एच वन, ठीक है ना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एच वन, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों, अभी हम लोग लाइव क्लास रेगुलर कर रहे हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग फर्स्ट मतलब पहली बार ये वीडियो देख रहे हो, पहली बार इस चैनल का वीडियो देख रहे हो, तो प्लीज इसको लाइक करो, शेयर करो और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लो, ताकि हम लोग जो भी लाइव क्लास करते हैं, ठीक है, तो वो जल्दी जल्दी हम लोग कर पाएं और यार हमको भी अच्छा लगे, ठीक है, कि लोग देख रहे हैं, आपको सारी चीजें यहाँ पर मिलेंगी, ठीक है। चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, थैंक यू।